नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनके लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, आपकी भी राशि तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय समय पर हमारे न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। दोस्तों, यह दिन आपके लिए कोई बदलाव ला रहा है, मनचाही उपलब्धियां हासिल होगी। आप अपनी योग्यता और कार्यकुशलता से हर परिस्थिति को संभाल लेंगे। सरकारी मामले में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। रुके हुए कामों में गति आएगी। सुविधाओं के साथ आध्यात्मिक उन्नति भी होगी। कुछ खास लोगों के साथ संपर्क बढ़ेंगे जो आपकी तरक्की में मददगार होगी। प्रॉपर्टी बनने की महत्वपूर्ण संभावना है। साथ ही आप अपने व्यक्तित्व के प्रति भी गंभीर रहेंगे। दोस्तों, आज के दिन आर्थिक स्थिति में सुधार होने के योग बन रहे हैं। रुके हुए या उलझे हुए पैसे की आपसी के लिए समय अनुकूल रहेगा। बच्चों की पढ़ाई, करियर अथवा शादी संबंधी गतिविधियों पर खर्चा रहेगा, उसके अच्छे नतीजे भी मिलेंगे। ये दिन प्रॉपर्टी कामों के प्लानिंग के लिए बहुत ही अनुकूल रहेगा। सरकारी मामलों से संबंधित परेशानियां दूर हो जाएंगे। सामाजिक रूप से आज का दिन सक्रियता रहेगी। यह दिन आपके कई नए कामों की योजना बनाएंगे और बहुत हद तक उन्नति सफलता भी हासिल करेंगे। प्रभावशाली लोगों का सहयोग बना रहेगा। पारिवारिक सुख शांति के लिहाज के यह दिन बहुत अच्छा बीतेंगे। घर के बड़े बुजुर्गों के मार्गदर्शन और सानिध्य में आपके काम काफी हद तक सरल हो जाएंगे। दोस्तों, भाइयों या रिश्तेदारों के साथ संपत्ति विवाद निपटाने के लिए यह दिन अच्छा रहेगा। संबंधों में फिर मधुरता आएगी। आप मेहनत से विपरीत परिस्थितियों को अपने फेवर में करने की ताकत रखेंगे। दोस्तों, शुरुआत में चुनौती भरी हो सकती है, लेकिन यह दिन बीच में परिस्थितियां अनुकूल हो जाएगी। किसी प्रभावशाली इंसान की मदद से आपकी समस्याओं का उचित हल मिलेगा। दोस्त और परिवार के सदस्य हर परिस्थिति में आपकी मदद करेंगे।
अविवाहित लोगों के लिए यह दिन खुशखबरी वाला रहेगा। युवाओं को इंटरव्यू कंपटीशन में एग्जाम में सफलता मिलने की पूरी संभावना है। सरकारी कामों के लिए कोशिश कर रहे लोगों के लिए यह दिन अच्छे मौके देने वाला है। आज आपका दिन उपलब्धियों से भरा रहेगा। आप जो भी मन में ठान लेंगे उसे पूरा ही कर लेंगे। साथ ही परिस्थितियां भी आपके साथ देगी। बड़े लोगों का आशीर्वाद और मार्गदर्शन से आपको उन्नति मिलेगी। आज का दिन पहले से ही अपने कामों में व्यवस्थित करने की कोशिश करें, क्योंकि समय अनुकूल है और आपको सार्थक नतीजे भी हासिल होंगे। दोस्तों, घर में मांगलिक आयोजन भी हो सकता है। दोस्तों, भगवान शनिदेव आपके साथ है। आप कोई भी मुश्किल से मुश्किल काम करेंगे तो आपको भगवान शनिदेव आसान कर देंगे। आप प्रयासरत रहें दोस्तों। यह दिन आपके कामों में गति आएगी, लेकिन साथ ही ज़्यादा मेहनत की जरूरत रहेगी। सुख सुविधा पर खुले दिल से खर्चा करेंगे। यह दिन अपनी योग्यता और क्षमताओं का भरपूर उपयोग करने का है। हालांकि इनका नतीजा हासिल करने के लिए धैर्य भी रखना पड़ सकता है। कानूनी या सरकारी मामलों में सूझबूझ से सुलझ जाएंगे। संतान की पढ़ाई और करियर को लेकर महत्वपूर्ण फैसले होंगे जो कि सकारात्मक रहेंगे। किसी निकट संबंधी से चल रहे वाद विवाद का समाधान आपसी सहमति से हो जाएगा। दोस्तों, नेगेटिव में ध्यान रखें कि बिना अनुभव के कोई भी कार्य न करें। मुश्किल समय में किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपके लिए उपयोगी साबित होगी। दोस्तों, नेगेटिव में आप अक्सर अति उत्साह और जल्दबाजी से अपने बनते काम खराब कर लेते हैं। कुछ समय खुद को जांचने और परखने में भी जरूर लगाएं। इस दिन खुशी से जीने के लिए आपको एक रूटीन और व्यवहार में उक्त हिसाब से बदलाव लाने की जरूरत भी रहेगी। दोस्तों, आज का दिन दौड़ धूप ज़्यादा रहेगी। कई बार जल्दबाजी में लिए गए फैसले गलत भी साबित हो सकते हैं। हर काम बहुत अधिक सोच विचार करने की भी जरूरत रहेगी। बच्चों की पढ़ाई और करियर को लेकर कुछ दिक्कतें आ सकती है। दोस्तों, बच्चों पर पढ़ाई या करियर का दबाव डालने की बजाय प्यार से समझाने की कोशिश करें, वरना उनमें निराश की भावना आ सकती है। दोस्तों, आज का दिन खर्चों पर काबू रखना जरूरी है। भाइयों के साथ हल्का फुल्का विवाद हो सकता है। गुस्से की वजह धैर्य और संयम से परेशानी जल्द ही संभल जाएगी। सामाजिक गतिविधियों में व्यवहार करते समय अपने मान सम्मान का भी ध्यान रखें, क्योंकि कुछ बदनामी होने जैसी आशंका है। किसी भी तरह की महत्वपूर्ण यात्रा करते वक्त उसके सभी पहलुओं पर पहले विचार विमर्श जरूर कर लें। दोस्तों, करीबी लोग आपको आलोचना करेंगे और अफवाहें फैलाने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन निश्चित रहे दोस्तों, आपको भगवान की कृपा से कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। संबंधियों के साथ लेन देन या बंटवारे को लेकर विवाद हो सकता है। किसी भी मामले को गुस्से की बजाय आपसे सामंजस्य से हल करने की कोशिश करें। प्रॉपर्टी संबंधी मामले में कागजाती कार्रवाई को लेकर दिक्कतें आ सकती है।
आर्थिक गतिविधियों पर बहुत ध्यान देने की जरूरत है। दोस्तों, बात कर लेते हैं व्यवसाय की। बिजनेस के नज़रिए से यह दिन तरक्की देने वाला रहेगा। नई उपलब्धियां हासिल होंगे। पार्टनरशिप बिजनेस में आपके हुनर और नॉलेज से तरक्की मिलेगी। नौकरी पेशा लोगों को अपने योगदान की वजह से विदेश जाने के मौके मिल सकते हैं। सरकारी मामलों से जुड़ी बिजनेस में किसी भी तरह के अनैतिक कामों में से दिलचस्पी न लें। दोस्तों, आपको पिछले अच्छे काम के नतीजे आप भगवान की कृपा से मिलने वाले हैं। यह दिन आपके लिए व्यावसायिक उपलब्धि वाला रहेगा। आप अपने बिजनेस में जिस तरह के बदलाव लाने की कोशिश कर रहे थे, अब उसका अनुकूल समय आ गया है। दिन की शुरुआत में ही विस्तार संबंधी योजना पर काम कर लेंगे। दोस्तों, व्यवसायिक नजरिए से यह दिन आपके लिए तरक्की के साथ सफलता देने वाला भी रहेगा। अधिकारियों और राजनीतिक लोगों से अपने कांटेक्ट मजबूत बनाएं, ये आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। कभी-कभी बिजनेस में जल्दबाजी लिए गए फैसले गलत हो सकते हैं। कोई भी व्यवसायिक निवेश करने से पहले अच्छे से जांच पड़ताल जरूर कर लें। दोस्तों, इस वक्त कोई भी आर्थिक जोखिम उठाना आपके लिए ठीक नहीं है। सरकारी नौकरी करने वाले लोग किसी भी तरह का जोखिम लेने से परहेज करें। गैर कानूनी कामों में भी दिलचस्पी न लें। दोस्तों, शुरुआत में बिजनेस को लेकर सामंजस्य की स्थिति रहेगी। अपने विरोधियों को गतिविधियों पर नजर रखें। परिस्थितियां आपके पक्ष में होंगे। नए व्यवसायिक संबंध बनेंगे। कामकाज बढ़ाने की योजना को भी रूप देने के लिए सफलता मिलेंगे। लोन, टैक्स, सरकारी मामले जैसे कामों में आ रही रुकावटें दूर होगी। दोस्तों, नौकरी पेशा लोगों को कुछ बेहतर अवसर मिलेंगे और तरक्की भी हो सकती है। सिर्फ अधिकारियों के साथ सामंजस्य बना रखना जरूरी है। दोस्तों, आज के दिन बिजनेस संबंधी फैसले लेते वक्त सावधान रहना होगा। सही वक्त पर सही फैसले लेने से आप सफल हो पाएंगे। आर्थिक मामलों पर किसी पर भी भरोसा न करें, वरना नुकसान होने की आशंका है। ज़्यादा मुनाफा कमाने के चक्कर में अपने काम की क्वालिटी से समझौता न करें। दोस्तों, हालांकि नौकरी लोगों को अधिकारियों पर ऑफिस में इम्प्रेस बना रहेगा। आपकी काबिलियत की तारीफ होगी। दोस्तों, आपके कर्म प्रदान अच्छे होने के कारण व्यवसाय में आप कोई भी पूंजी लगाएंगे तो भगवान की कृपा से आप सफल ही होंगे। व्यवसायिक गतिविधियों में बेहतरीन सुधार होगा। नई जानकारियां पर अमल करने में आपको सफलता मिलेगी। साथ ही महत्वपूर्ण लोगों से भी संपर्क बढ़ेंगे। लेकिन निवेश ध्यान से करें। किसी की भी मीठी बातों में आकर खुद का नुकसान कर सकते हैं। पार्टनरशिप संबंधी बिजनेस में आपसी सामंजस्य और पारदर्शिता रखना जरूरी है। दोस्तों, नौकरी पेशा लोगों को बदलाव संबंधी अच्छे मौके मिल सकते हैं। आप भी प्रयासरत रहें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। दोस्तों, वहीं बात करें तो लव लाइफ की। घर के बड़े लोगों का आशीर्वाद और स्नेह बना रहेगा। परिवार में सामंजस्य और सुख शांति का माहौल रहेगा। युवाओं को प्रेम प्रस्ताव मिलेंगे, लेकिन अपने मान सम्मान का जरूर रखें ध्यान। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से बचकर रहना होगा। इससे दाम्पत्य जीवन में कड़वाहट आ सकती है।
दोस्तों, प्रेम प्रसंगों में नज़दीकियां बढ़ेगी और ये संबंध लिमिटेड भी रहेंगे। सिर्फ एक दूसरे के प्रति प्रेम और भरोसे की भावना रखना जरूरी है। दोस्तों, पति पत्नी को खास तौर से आपसी सामंजस्य रखना जरूरी है। इसका नकारात्मक नतीजा घर की व्यवस्था पर पड़ सकता है। कुछ पुराने दोस्त से मुलाकात होगी और फिर संबंध में नज़दीकी आएगी। प्रेम प्रसंग बनेंगे, लेकिन अपने परिवार और व्यावसायिक जीवन पर इसका नकारात्मक असर न पड़ने दें। दोस्तों, बात करते हैं स्वास्थ्य की। सेहत संबंधी उतार चढ़ाव रहेंगे, हालांकि कोई गंभीर समस्या होने की आशंका नहीं है। मौसम के बदलाव से अपना ध्यान रखना जरूरी है। इसके लिए रोगों से लड़ने की ताकत बढ़ाएं और पूरे दिन वाहन सावधानी से चलाएं और किसी भी तरह का इन्फेक्शन होने पर लापरवाही न करें और इलाज लें। आपका शरीर फिट और तंदुरुस्त रहेंगे। दोस्तों, सेहत संबंधी किसी पुरानी समस्या से राहत मिलेगी। डाइजेशन संबंधी समस्या हो सकती है। पेट की बीमारी को लेकर सावधान रहना होगा। योगा और ध्यान जैसी गतिविधियों को अपनी दिनचर्या में शामिल रखें। अपने गुस्से पर भी काबू रखना जरूरी है। चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आप शनि महाराज से आकस्मिक धन प्राप्ति करना चाहते हैं या उनका आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों शनिवार के दिन शमी का पेड़ घर में लगाएं। शनिदेव प्रसन्न होते हैं और जातक के सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। शनिवार के दिन काली वस्तुओं का दान करना चाहिए। आप चाहे तो काले कुत्ते को रोटी भी खिला सकते हैं, इससे भी शनिदेव प्रसन्न होते हैं और आप पर कृपा बरसाएंगे। दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक 4 है। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।